मुंबई में शिफसेना नेता के महिला पुलिस कर्मी से मारपीट के मामले में शिफसेना ने के नारा कर लिया है शिफसेना की यवावर के अध्यक शादेत्य ठाकरे ने कहा ठाने की घटना का आरूपी शिफसेना का नेता नहीं है साथ ही कहा कि आरोपी का पार्टी से कोई संबंध नहीं है वही मारपीर की वज़े से महिला ट्राफिक बुरी तरह से जखमी हो गई है जिसके बाद उसे अस्पताल में भरती गराए गया है आरोपी शर्शी कान सडग पर गाड़े चलाते समय मोबाइल पर बात कर रहा था जिसकी एवस में महिला ट्राफिक पुलिस ने उसे रोका इसे दुरान आरोपी ने महिला पुलिस पर हाथ उठा दिया और उसे लगातार थपण माने लगा पुलिस ने संबन हुए आईपीसी की धारा 353 और 354 के तहट मुकादमा दर्शगर आरोपी को गिरफतार कर लिया है